जोगनिया माता मंदिर, जहां हर मनोकामनाएं होती हैं पूरी। धार्मिक आस्था का केंद्र जोगनिया माता जी पर इन दिनों जनसैलाब उमड़ रहा है। मान्यता है कि व्यक्ति की मनोकामनाएं अवश्य पूरी होती हैं और मन्नत अनुसार भक्तजन माता जी की कथा, भजन, कीर्तन, भंडारा आदि के अलावा नकदी आदि भेंट स्वरूप चढ़ाते हैं। नवरात्रि में यहाँ विशेष पूजा पाठ आदि के कार्यक्रम चल रहे हैं। आलोट से लगभग 25 किलोमीटर दूर एवं बरखेड़ा कला से 2 किलोमीटर दूर चंबल नदी के अंदर बीचों बीच में जोगनिया माता का मंदिर स्थित है, जहां 3 छोटे छोटे मंदिर बने हुए हैं, जिनके अलग अलग मुद्रा में माता जी की प्रतिमाएं स्थापित हैं। मंदिरों के ऊपर एक विशाल काय मगरमच्छ की आकृति बनी हुई है। सामने वहां हवन कुंड भी बना हुआ है तथा दाहिने और नदी के अंदर ही पानी से भरा चमत्कारी कुंड भी है। इस कुंड में स्नान और माता जी के दर्शन वंदन करने पर गंभीर रोग भी दूर हो जाते हैं। रविवार को माता जी का खास दिन माना जाता है। इस दिन यहाँ हजारों की संख्या में श्रद्धालु नर नारी दर्शनार्थ दो पहिया, चार पहिया व अन्य वाहनों तथा पैदल चलकर पहुंचते हैं। यहाँ की विशेषता यह है कि माता जी के स्थल पर कोई पंडा पुजारी नहीं है। भक्तजनों प्रेरणा से स्वैच्छिक राशि दान पात्र में डालते हैं और इस राशि से मंदिर व अन्य विकास कार्य किए जाते हैं।
क्या नाम है आपका?
बालू सिंह, बरखेड़ा कला।
कहाँ के निवासी हैं आप? इस कुंड में जो नहा रहे हैं आप, इस कुंड में नहाने से क्या फायदा है आपको?
हाँ, हर तरह की बीमारी हर चीज से मुक्त होते हैं। हर चीज बीमारी कटती है।
इस नवरात्रि में आप डेली नहाने आते हैं यहाँ पे?
हाँ, डेली नहाने आते हैं।
कितनी पब्लिक डेली आती होगी यहाँ पे?
बहुत पब्लिक आती है।
अधिकतर कौन से दिन ज़्यादा आती है?
रविवार के दिन।
ऐसा क्या खास है रविवार के दिन?
बहुत रविवार का दिन माना जाता है माता जी का।